नमस्कार साधना प्लोस देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ प्रगटी चतरवेदी और आपके साथ बहुत-बहुत स्वागत आपका राज़ानी दिल्ली की तमाम बड़ी ख़बरों के साथ प्रोपेसर डॉक्टर रवी प्रकास बने अर्ज़ेक्ट प्रोपेसर प्रिनी राज के आरेप्रिनिदी सबाजेक्ट रिदी बढ़ाई का रवी के साथ बैदिक सिक्षाओं को पढ़ाई आगे डिल्ली मेट्रो की सभी लाइनों पर भीड से मिलेगी राहा ज्लू रेड येलो की सभी प्रेनों को आठ कोच का करेगी डियमार्सी डियमार्सी ने संख्या बढ़ाने के लिए मंगवाई 120 कोच डिल्ली पुलिस कोरोना पर हुई और सक्त कोरोना के निजेश को पालन नहीं करने पर काटे चलान डिल्ली में कई रेस्टरांट और होटर के मालिक पर आफाया अर्दर्ट दिल्ली में कोणा के बाद अब देंगू और मलेरिया ने पसारे पैर दिल्ली के हॉस्पिटल्स में डेंगू की 14 और मलेरिया के 5 केसिस आए सामने चले राज़ानी दिल्ली की तमाम बड़े खबरों के साथ शुरुवात करेंगे जहां प्रोफेसर डॉक्तर रभी प्रकाश को महरशी दयानंद विश्री विधाले रहतक में अध्यक्ष प्रोफेसर के रूप में नियुक्ति के लिए त्रिनिदाज के आरे प्रतिनीजी सभा के अध्यक्त रोशन परस्राम सिंग ने बठाई दी है वहीं पारसमार सिंग ने कहा कि तुनिदाज के एपियस विश्रे में वैदिक सिक्षाओं को बढ़ावा देने के लिए प्रोफेसर डॉक्तर रभी प्रकाश के साथ काम कर रहे हैं और दुनिया को महान बनाने में वै के पर पारसमार सिंग ने कहा कि प्रोफेसर डॉक्तर रवी प्रकाश इस बात का प्रभाण है कि अच्छी चीजें उन लोगों के लिए आती हैं जो एक सार्थक लक्ष पहुंचने के लिए बलिदान करने के लिए तयार रहते हैं वहीं उन्होंने अपने जीवन और करियर म में इस मील के पत्थर की उपलब्धी पर आभार जताया है और कहा कि वह आज गर्व महसूस करते हैं और अपनी अगली चुनौती पर उठने की श्चंता में विश्वास करते हैं बहुत ही प्रसंदता की हम सब के लिए बात है कि महर्शी द्यानद विश्वी त्याले में महर्शी द्यानद की विचारदारा और उनकी फिलोसोफी पर रिशर्च करने के लिए और उसको पूरे विश्वास तर पर प्रचारित प्रचारित करने के लिए द्यानद चेयर तो ही है UGC के और से ये बहुत ही स्वागतियोग्य और प्रसनता का विश्य है दूसरी बात इसमें जो डॉक्टर अभी प्रकाश जी को प्रिश्क के तोर पे वहां पर चुना गया है तो ये और भी अधिक प्रसनता और और भी अधिक गर्व की बात है कि एक ऐसे भी द्वा और ये पहले ही टॉक्टर अभी प्रकाश जी ने दिस बात को सबसे अधिक मानते थे उनकी माननेता थी बैक टुडी वेधाज वेदों की और विश्य देयंन्द को पूरी दुनिया की समझे समख्यां के समाधान के रूप में देखते थे वेद को सबसे अधिक प्रामानिक ज्यान और विज्यान मानते थे वेद को इश्वर की वानी मानते थे सबसत्य विद्याओं का एक प्रकार से भंदार वेद को वो मानते थे SMRC दयानंद की पीठ में वेदों का जो वास्त्विक स्वरूप है जिसमें ज्यान और विज्यान है उसको पूरी दुनिया के सामने रिशर्च के माध्यम से प्रस्तुत करने का जो कारिय और जो क्षमता डॉक्टर रवी प्रकाश जी मैं है मैं समझता हूं कि उससे ने के अलवेदों को बलकि महरशी दयानंत सरस्वती को भी और प्राचीन भारतिय वैदिक संस्कति को भी पूरी दुनिया के अंदर एक विशेश पहचान मिलेगी आज सबसे पहले ये भी हम लोगों को सो भागी प्राप्तु हुआ कि जैसे ही डॉक्टर अभी प्रकाश जी की विश्विद्याले में महरशी दयानंत चेर के चेर्मेन के तोर पे नियुक्ति हुई तुरंत के हम को समाचार मिला और हमने उनका आग्रह किया कि वे यहां रोतक के पास में ही वैदिक विचारधारा का अंतर राष्टिय प्रचार केंद्र स्वामी इंद्रवेश विद्यापीठ है जिसमें निशन आर्यावर्थ न्यूज चैनल के माध्यम से पूरे विश्व में वैदिक विचारधारा को प्रचारित और प्रचारित किया जाता है तो डॉक्टर रवी प्रकाश जी को हमने यहाँ पर इसके इंदर में आमंत्रित किया और उन्होंने सहज बड़े सहरधता से हमारा निमंत्रन स्विकार कर यहाँ पर वो पधारे और यहाँ पर कई गाउं के आरे समाज के जो अधिकारी थे कारे करता थे उन सबोंने आरे जगत के बहुत ही उचकोटी के सन्यासी चारों वेदों के विद्वान व्याकरनाचारी दर्शनाचारी स्वामी चंद्रवेश्ची महराज का आशिरवाद भी डॉक्टर रवी प्रकाश जी को प्राप्त हुआ मैं चाहता हूं कि दैनन्द चेर पे जो हमारा प्राचीन भारतिय अग्यान विज्ञान है जैसा कि महरशी दैनन्द ने कहा था कि विद्व सब सत्य विद्याओं का पुस्तक है तो वो जो सब सत्य विध्याय हैं उन पे हम research करेंगे कि किस प्रकार से भारत में ज्यान विध्यान पल लवित हुआ और सारी दुनिया में वहाँ से फैला दूसरे हम कुछ छोटे-छोटे courses चलाना चाहते हैं कि जो विध्यार थी mainstream में पढ़ते हैं उनकी अगर अपनी विध्या में प्राचीन भारत के ज्यान से के संबन्द में जानकारी प्राप्त करने की रुची है तो उनको वह ज्यान दिया जाए क्योंकि एक तो research work जो शोद करना चाहते हैं उनको हम जोड़ेंगे दूसरा lectures ताकि विध्यारतियों को अपने past से प्रेम हो वो उससे जुड़ने की कोशिस करें कि हमारा past जो है भूत है इतना गंदा नहीं है जिस प्रकार से उसको project किया गया है और दूसरे हम उसमें seminar कराएंगे एक ongoing seminar on ved and vedic sciences ongoing seminar का मतलब हर समय कोई भी विद्वान आएगा उसमें lecture होते रहेंगे बड़े बड़े conference और seminar की बजाएं और साथ साथ ये भी हम कराना चाहते हैं महरशिद आयनंद की ये जो पीठ है बनाई होई है ये UGC के द्वारा आई है इसका पूरा समय साथ वर्ष का है तो साथ वर्ष के बाद ये शायद फिर खत्म भी हो जाएगी या कोई extension मिले तो अलग बाद है तो ये एक विशेस कुछ प्रावधान है UGC के नियोम में उसके तहत इस पीठ को लाया गया है तो इस पीठ में यही पेट भरने की शिक्षा ने दे के जो आत्मा का भोजन है उसकी भी शिक्षा होनी चाहिए क्योंकि हमारे यहां तो आत्मा का भोजन नहीं कोशिश करेंगे संस्कार की संस्कृति की शिक्षा भी आवश्यक है तुम्हेर को बड़ा अच्छा लगता है क्योंकि आरेसमाज के लोग बड़े भारत की संस्कृति और भारत की सब्यादा प्रारंब से ही बहुत ज्यादा उसके बारे में जागरूक हैं और समाज में चलाए और इस देश की आजादी में जो भाग लेने वाले लोग तो उसमें असी प्रतिशत लोग आरेसमाज से प्रभावित थे तो ऐसे समाज के जो वरिष्ठ जन हैं उनसे अगर मेरा कोई सम्मान होता है तो वह मेरे लिए सत्मुची गवरव की बात है बढ़ते हैं आगे जहां दिल्ली के मुखे मंत्री अर्विन केजिवाल ने हर्याना के जीन में किसान महापंच्वायत को संबोधित किया वहीं किसानों को संबोधित करते हुए केजिवाल ने कींडर और हर्याना सरकार पर जमकर निशान साधा है इस दोरान मुखे मंत्री क केजिवाल ने कहा कि किसानों ने च्रक्का जाम किया है और आम आदमी पार्टी किसानों के संघर्ष में उनका समर्थन करती रहेगी वहीं पंजाब और हर्याना की किसानों ने दिल्ली कूच किया था तो हर्याना सरकार ने जगा जगा पर आसू गैस के गोले छोड़े और बे परिशान करने के लिए संसर्द में पास विद्यक पर भी बात की है। एक बार जोर से भारत माता का जयकारा लगाएंगे। सारे जने पूरे दिल से मुठ्थी बंद करके, हाथ उपर करके, जोर से बोलेंगे। भारत मतागी, इंकलोर, इंकलोर, बंदे, बंदे। हर्याना के कोने कोने से आई हुए, मेरे भाईयों, बहनों, माताओं, बुजुर्गों, बच्चों, आप सब लोगों को अपने भाई, अपने बेटे का नमशकार सबको मेरा प्रणाम। सबसे पहले तो मैं उन तीन सो से ज़्यादा शहीदों को नमन करता हूँ, अभी हमने उनको यहाँ पे श्रधानजली दी, लेकिन पूरे देश की तरफ से उन तीन सो लोगों की शहादत को नमन करता हूँ, जिनों ने किसानों के लिए संघर्ष करते करते खुशी खुशी अपनी जान गवा दी। अब हमारी जिम्मेदारी है, पूरे देश की जिम्मेदारी है, आपकी जिम्मेदारी है, मेरी जिम्मेदारी है, उनकी शहादत बेकार नहीं होनी चाहिए अब, अन्त तक लड़ना हैं लड़ोगे अन्त तक लड़ना हैं उनके शहादब वेकार नहीं होने चीए अभी पता चला कल रोतक में इन्होंने किसानों पर नाथी चार्ज कर दिया यह बड़ी गलत बात है जिस देश के अंदर किसानों का सम्मान नहीं है वो देश कभी प्रग्ति नहीं कर सकता किसानों का साथ देना चाहिए सरकारों को कि किसानों के ओपर लटी चार्ज करना चाहिए हम कड़ी निंदा करते हैं इसकी और आज पूरे हर्याना में बता रहे हैं किसानों ने चक्का जान कर रखा है हम किसानों के इस संघर्ष का समर्थन करते हैं मैं अभी जब आया मेरे को भी काफी काइम लग गया कई जगे से मेरे को घूम के आना पड़ा लेकिन मेरे को कोई तकलीफ नहीं है अभी मेरे को पता चला है कई सारी बसे कई सारे लोग जो आज यहां सभा में आना चाहते थे वो जगे जगे चक्का जाम में फसे हुए हैं मैं उनसे माफी मांगना चाहता हूं कि हमें अब यह सभा शुरू करनी पड़ी नहीं तो कई लोग जो ग्यारा विजे के आके बैठे हैं उनको भी वापस जाना था मैं तो आज आपी के लिए आप कहते तो पूरा दिन भी रुक जाता उनके लिए लेकिन मेरे को पता चला कि कुछ लोग अब जाने लग गए तो मुझे लगा कि आपसे बातचीत करते हैं उन लोगों से मैं माफी चाहता हूं जो लोग जाम में फसे हुए और अभी पहुंचने में समर्थ हैं दोस्तों जब से जब केंद्र सरकार ने तीनों काले कानून पास करें पूरे देश के किसान दुखी हो गए पूरे देश के लेकिन सारे किसान यह सोच रहते कि कौन आगे बढ़के संघर्ष करें कौन आगे बढ़के इसका बीड़ा उठाए तब पंजाब और हर्याना के किसानों ने आगे बढ़के पूरे देश के किसानों का नित्रत्व किया। हर्याना के किसानों ने नित्रित्व करके इस पूरे किसानों के संगर्ष का नित्रित्व किया और देश के सारे किसानों की आवाज बुलंद किया आप लोगों ने इन तीनों कानून काले कानूनों के खिला सारा देश आपके साथ है ये मीडिय वाले दिखाएं ना दिखाएं चिंता मत करना व्य किछ भी का जिल्ली के बउर्डर पे ना पहुच पारैे हो सकता है तमिलनाडू का किसान दिल्ली के बॉर्डर पे ना पहुच पाए, हो सकता है असाम का किसान दिल्ली के बॉर्डर पे ना पहुच पाए, पर ये मत सोचना कि वो किसान आपके साथ नहीं है, रोग सवेरे इस देश का हर किसान दिल्ली के बॉर्डर के उपर बैठे व और जब से यह संगर शुरूआ है पहले दिन से पहले दिन से मजबूती के साथ हर कदम से कदम मिलाके आम आदमी पार्टी अर्विन केजरीवार और मेरी दिल्ली सरकार किसानों का साथ दे रही हैं कदम से कदम मिलाके हम लोगोंने साथ दिया ने मेरे को याद है जब किसानों ने पन्जाब और हर्याप के किसानों ने दिल्ली की तरफ कूछ करा था दिल्ली बौर्टरफ की तरफ आरे थे तो हर्याना सरकार ने जगे जगे आसु गैस के गोले छोड़े, जगे जगे बेरियर लगा दिये, उनके उपर लाठी चार्ज करा, लेकिन हमारे किसानों की हिम्मत देखो, सरकारों के बुल्डोजर पार करते हुए, आसु गैस के गोले पार करते हुए, इनके लाठी सिप्पार करते हुए हमारे किसान दिल्ली बॉडर के ओपर पहुंच गए तब केंद्र में बैठी बीजेपी सरकार ने शडेंत्र रचा केंद्र सरकार ने शडेंत्र बनाया चलो इन किसानों को आने दो दिल्ली जब यह दिल्ली पहुंचेंगे तो केंद्र सरकार ने दिल्ल बड़े बड़े स्टेडियम उन्होंने सोचा इनको जेल बना देते हैं और जैसे ये इस किसान ़िल्ली में पहुचेंगे इन सारे किसानों को उठा के स्टेडियम में बंद करदेंगे फिर बैठे रहना हुई स्टेडियम में बैठके करते रहना अपना संघर्ष यह केंद्र सरकार ने शद्यांत्र रचा पर भाई साथ अपनी किसमत अच्छी थी कानून में लिखा था कि स्टेडियम को जेल बनाने की पावर दिल्ली के मुख्य मंत्री किया तो मुख्य मंत्री अर्विन केजरिवाल को सुन रहे थे आप जहां उनोंने जीन में महा पंच्छायत को समबोधित किया जरान मुख्य मंत्री ने लगातार किसानों के साथ खड़े रहने की बड़ते हैं आगे जहां दिल्ली के उप मुख्य मंत्री मनीश रिसोधिया ने वै वैक्सीन और साफ़धानी की जरूरत है। इसके इलावा उन्होंने ये भी कहा कि आज अपने परिवार के साथ कोरोना वैक्सीन लगवाई है। हमारे प्रतिवावान वेज्ञानिकों और मेडिकल टीम और सभी को शुक्रियाद जिन्होंने हमारे लिए वैक्सीन बनाने में दिनरात मेहनत की। इन्ज जरकार को उम्र से जुड़े किसी प्रतिवन्थ के बिना सभी को वैक्सीन लगवानी चाहिए। वहीं के इन्ज वासमंतवाले ने जवानकारी दी कि एक दिन में इस महामारी से 714 लोगों की मृत्य हो जाने से मृत्यकों की संक्या बढ़कर एक लाख चौशाट हजार एक सो दस हो गई है। कोविट का किसा वैक्सीन लगवाया है और मुझे बहुत खुशी है कि हमारे देश के वैक्जानिकों ने इस टॉफ टाइम में डॉक्टर्स ने इतने टॉफ टाइम के बीच में इस वैक्सीन को बनाया और इसको हम सब लोगों के लिए भार्जियों के लिए उपलब कराया मैं तमाम देशवासियों की तरफ से जो कोविट को लेके बहुत तड़े हुए थे और जो बहुत खत्रे में महसूस कर रहे थे पूरा देश उनकी तरफ से सभी वैक्जानिकाप्रा भी बहुत धन्यवाद करता हूँ और मैंने और मेरे परिवार ने आज कोवी वैक्सीन का टिका लगवाया है और मैं मुनित करते हैं कि सब ठीक रहेगा और इसी तरह से कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है मैं दिल्ली के तमाम लोगों से अपीर करना चाहता हूँ कि जल्द से जल्द जो प्रोटोकॉल से उनको ध्यान में रखते हुए 45 साल से उनके सभी लोगों के लिए अभी ज़स्ता है जल्द से जल्द लगवाले और साथ साथ में भारत सरकार से भी रिक्वेश्ट करता हूँ कि जो अभी रेस्टिक्शन्स हैं वो हटाके रेस्टिक्टिट सप्लाई हटाके पूरी सप्लाई करें सप्लाई में कटवती ना रखें जिससे पूरी दिल्ली को एक साथ वेक्सीन लगाई जा सके और जो इसक कि चेन तोड़ेंगे जब तक चेन तोड़ने की स्पीड से वैक्सिन नहीं लगेगी तब तक कोविड का खत्रा बना रहेगा तो मैं भारस सरकार से रिक्वेस्ट करता हूं कि जितनी जादे से ज़्यादा वैक्सिन की सप्लाई दिल्ली को की जा सके हमारी पूरी तैयारी है ह पूरी दिल्ली को वैक्सिन लगाने के लिए प्यार अभी कुछ नहीं अभी ओवरॉल जो रेस्टिक्शन हैं जिसमें अभी पहले साथ साल का था अभी पैतालिस साल का है तो सब के लिए अगर कर दिया जाएगा तो हम बहुत जल्दी से पूरे अपने नेटवर्क को लगा के पूरी दिल्ली को वैक्सिनेट करेंगे उसके बाद ही चेन टूतेगे अगर पूरी दिल्ली को वैक्सिनेट नहीं करेंगे अब मालीजे चावाले साल के वाले को नहीं लगी तो चेन तो बनी रहेगी तो चेन तोड़ने के लिए बहुत जरूरी है कि पूरी दिल्ली को तो खेलाप तो प्रयाब में वैक्सिन बिल लगवाई हैं है अभी 45 से ओपर कि यूपर हम यह से स्पीटव से रेश्वण से रहे हैं वो से साथ से कहीं कोई कवी है नहीं हो बताएंगे मैं अभी है एडिकुएट सप्लाई है लेकिन अभी क्युंकि रेस्टिक्शन से उन्प अगर रचाली जाएंगी तो सबको लगाई जा सकती है नहीं मैं कहना चाहता हूं कि डॉकड़ाउन अब कोविट का समधान नहीं है कोविट का समधान वेक्सीन है तो वेक्सीन जतना जल्दी सब लोगों के लिए उपलब्द हो जाए बड़ों के लिए, बच्चों के लिए, हर उम्र के लोगों के लिए उतना जल्दी अच्छा रहेगा